रेसिपी। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होते हैं ये चिकन कटलेट्स। एक पीस हम आपको तोड़कर भी दिखाते हैं। ये देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट और बाहर से एकदम क्रिस्पी बने हैं और आप बहुत आसानी से इन्हें अपनी किचन में बना सकते हैं। रेसिपी पसंद आए तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो आइए देख लेते हैं हमने इन्हें किस तरह से बनाया है। सबसे पहले हमने ये 250 ग्राम बोनलेस चिकन एक पैन में डाल दिया है। अब इसमें एक टेबलस्पून अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। साथ ही हम इसमें आधा टीस्पून नमक और आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर डालकर एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इन सब मसालों के साथ चिकन को चम्मच चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अब दो मिनट के बाद ही देखिए चिकन का कलर चेंज होने लगा है और इन सभी मसालों का जो फ्लेवर था वो चिकन पीसेस के अंदर अच्छे से आ गया है। अब हम इसमें चिकन को पकाने के लिए एक कप पानी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद हाई फ्लेम पर इसमें बॉयल आने देंगे। और अब बॉयल आते ही हम फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे और इसे कवर करके सात से आठ मिनट तक इसका ये पानी ड्राई होने तक पकाएंगे। अब तकरीबन सात मिनट के अंदर ही इसका सभी पानी ड्राई हो गया है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और चिकन को ठंडा होने देंगे। और अब हल्का सा ठंडा होते ही हम चिकन के पीसेस को एक ग्राइंडिंग जार में डालकर श्रेड कर लेंगे। हमने मिक्सी को रोक रोक कर कुछ सेकंड के लिए चलाया है तो ये देखिए चिकन के रेशे अलग हो गए हैं। आप चिकन को हाथ से या कांटों की मदद से भी श्रेड कर सकते हैं। अब इस चिकन को हम एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें जो लम्स हैं उसे हम हाथ से ठीक कर लेंगे। अब हम इसमें कुछ सब्जियां ऐड करेंगे। ये हमने दो उबले हुए आलू लिए हैं जिन्हें हमने हाथ से मैश कर लिया है, ये इसमें डाल देंगे। ये आधा कप ग्रेट की हुई गाजर ली है, ये भी इसमें डाल देंगे। ये आधा कप शिमला मिर्च है बारीक कटी हुई, ये भी इसमें डाल देंगे। आधा कप पत्ता गोभी है, इसे भी हमने बारीक करके चॉप कर लिया है, ये इसमें डाल देंगे। एक मीडियम साइज़ की प्याज है फाइन चॉप की हुई और एक मुट्ठी हमने कटा हुआ हरा धनिया लिया है। दो हरी मिर्च हैं कटी हुई, ये डाल देंगे। अब आधा टेबल स्पून या टेस्ट के मुताबिक नमक डाल देंगे। आधा टेबल स्पून गरम मसाला और आधा टेबल स्पून ही ज़ीरा पाउडर है, ये डाल देंगे। और अब हाथ से या स्पून से सभी चीज़ों को चिकन में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
तो ये देखिए सभी चीज़ें चिकन में अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हाथ पर हल्का सा ऑयल लगाएँगे और मिक्सचर में से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और अच्छे से प्लेन करते हुए कटलेट की शेप दे देंगे। आप इसे अपनी पसंद से गोल या ओवल शेप में बना सकते हैं। ये देखिए, ये हमारा कटलेट बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे प्लेट में रख लेंगे और इसी तरह से सभी कटलेट्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने सभी कटलेट्स बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। ये हमने एक अंडा लिया है, इसमें दो चुटकी यानी थोड़ा सा नमक डालकर फेंट लेंगे। अंडे को अच्छे से फेंटने के बाद एक साइड में रख देंगे। और ये हमने ली हैं बारीक वाली सेवइयाँ। सेवइयों को हमने पहले ही पैकेट में तोड़ लिया था। अभी हम इन्हें एक प्लेट में डालेंगे और थोड़ा सा बारीक कर लेंगे हाथों की मदद से। अब ये अच्छे से बारीक हो गई हैं। अब सभी चीज़ें रेडी हैं, अंडे का घोल और ये सेवइयाँ। अब हम एक कटलेट को उठाएंगे। पहले एक हाथ से इसे अंडे के घोल में अच्छी तरह से डिप करेंगे और फिर दूसरे हाथ से हम इस पर सेवइयाँ कोट करेंगे अच्छी तरह से। अंडे की वजह से सेवइयाँ अच्छी तरह से कटलेट पर चिपक गई हैं, ये देखिए। अब इसे हम एक प्लेट में रख देंगे और इसी तरह से सभी कटलेट्स को पहले अंडे के घोल में डिप करेंगे और फिर अच्छी तरह से सेवइयों के साथ कोट करेंगे। इसी तरह से हम सभी कटलेट्स तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमने सभी कटलेट्स रेडी कर लिए हैं। आप चाहें तो इसी तरह से रेडी करके इन कटलेट्स को एयर टाइट बॉक्स में फ्रिज में दो से तीन दिन तक के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब इन्हें शैलो फ्राई करने के लिए एक पैन में हमने ऑयल को तेज़ गरम कर लिया है। अब फ्लेम को मीडियम करेंगे और एक एक करके ये कटलेट्स ऑयल में डालेंगे। अब एक मिनट तक इन्हें एक साइड से सिकने देंगे।
और एक मिनट के बाद हम इनकी साइड चेंज करेंगे और दोनों साइडों से अच्छे से सुनहरे कलर का होने तक फ्राई कर लेंगे। और जब ये दोनों साइड से अच्छी तरह से क्रिस्पी होकर फ्राई हो जाएंगे तब हम इन्हें ऑयल से निकालकर स्टैंडर पर रखेंगे ताकि इनका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। इन कटलेट्स को एक प्लेट में रखेंगे और अब इसी तरह से मीडियम हीट पर हमने सभी कटलेट्स फ्राई कर लिए हैं। अब इन चिकन कटलेट्स को अपने पसंद की किसी भी चटनी के साथ सर्व कर लेंगे। आप देख सकते हैं अंदर से ये एकदम सॉफ्ट हैं और बाहर से जो इनकी लेयर है वो एकदम क्रिस्पी और क्रंची बनकर तैयार हुई है। बहुत ही मज़ेदार और हेल्दी कटलेट्स बने हैं क्योंकि इसमें हमने चिकन के साथ साथ काफ़ी सारी सब्जियां भी डाली हैं। अगर आपके बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं तो आप उन्हें इस तरह से सब्जियां खिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इन कटलेट्स को आप बनाइए, खाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए और अपने फीडबैक हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।